Good afternoon students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस वीडियो में मौर्य शासक अशोक के धम्म प्रचार के बारे में पढ़ेंगे कि उसने धम्म प्रचार के लिए क्या-क्या उपाय किए, क्या-क्या उसने तरीके अपनाए थे। तो धम्म किसे कहते हैं, धम्म का स्वरूप क्या था, यह सब हमने पहले वाले वीडियोज़ में देख लिया है। अब देखिएगा, पढ़ते हैं मौर्य शासक अशोक के धम्म प्रचार के उपाय। तो ये सब पढ़ने से पहले आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल सके, जो बहुत ही परीक्षा उपयोगी सिद्ध होगी। तो देखिएगा, देखते हैं हम अशोक का धम्म प्रचार के उपाय। बौद्ध धर्म ग्रहण करने के एक वर्ष बाद तक अशोक साधारण उपासक रहा और इस बीच उसने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कोई उद्योग नहीं किया। इसके बाद वह संघ की शरण में आया और एक वर्ष से कुछ अधिक समय तक संघ के साथ रहा। इसी बीच उसने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए इतना अधिक कार्य किया कि या उसे स्वयं ये देखकर आश्चर्य होने लगा कि बौद्ध धर्म की जितनी अधिक उन्नति इस काल में हुई उतनी इसके पूर्व कभी नहीं हुई। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार में अपने विशाल साम्राज्य से सभी साधनों को नियोजित कर दिया। उसके द्वारा किए गए कुछ उपाय पर्याप्त रूप से मौलिक थे। अशोक द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचारार्थ अपनाए गए साधनों के बारे में यहाँ पे बताया गया, देखिएगा। धर्म यात्राओं का प्रारंभ। तो अशोक ने सबसे पहले क्या किया, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए धर्म यात्राओं को शुरू किया, प्रारंभ किया। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार धर्म यात्राओं से प्रारंभ किया। वह अपने अभिषेक के दसवें वर्ष बोधगया की यात्रा पर गया। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं कि अशोक है वह अपने शासनकाल के कौन से वर्ष में बोधगया की यात्रा पर गया, वह है आप उसका राज्याभिषेक का दसवां वर्ष, ठीक है। यह पहली धर्म यात्रा थी। इससे पहले अशोक अन्य राजाओं की भांति विहार यात्राओं पर जाया करता था। उसने विहार यात्राओं में मृगया तथा अन्य प्रकार के आमोद प्रमोद हुआ करते थे, परंतु कलिंग युद्ध के बाद उसने विहार यात्राएं बंद कर दी तथा धर्म यात्राएं प्रारंभ की। इन यात्राओं में वह ब्राह्मणों और श्रमणों का दर्शन, दान, वृद्धों का दर्शन, धन से उनके पोषण की व्यवस्था, जनपद के लोगों का दर्शन, धर्म का आदेश और धर्म के संबंध में उनसे प्रश्न आदि किया करता था। अपने अभिषेक के चौदहवें वर्ष में नेपाल की तराई में स्थित निगलिवा अर्थात निगाली सागर में जाकर उसने कनक मुनि बुद्ध के स्तूप के आकार को द्विगुणित करवाया।
बीसवें वर्ष में वह बुद्ध के जन्म स्थल लुम्बिनी ग्राम गया, वहाँ शिला स्तंभ स्थापित करवाया तथा पूजा की। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेते हैं कि भाई जो अशोक है वह अपने शासनकाल के कौन से वर्ष में लुम्बिनी ग्राम गया था? बीसवें वर्ष में। चूँकि वहाँ बुद्ध का जन्म हुआ था, अतः वहाँ का कर घटाकर एक बटा आठ कर दिया गया। अशोक के इन कार्यों का जनता के ऊपर बड़ा प्रभाव पड़ा और वह बौद्ध धर्म की ओर आकृष्ट हुई थी। अगला पॉइंट है राजकीय पदाधिकारियों की नियुक्ति। तो अशोक का साम्राज्य बहुत विशाल था, अतः यह एक व्यक्ति के लिए संभव नहीं था कि वह सभी स्थानों में जाकर धर्म का प्रचार प्रसार कर सके। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए अशोक ने अपने साम्राज्य के उच्च पदाधिकारियों को भी धर्म प्रचार के काम में लगा दिया। स्तंभ लेख तीन एवं सात से पता चलता है कि उसने व्युष्ट, रजुक और युक्त नामक पदाधिकारियों को जनता के बीच जाकर धर्म के प्रचार एवं उपदेश देने का आदेश दिया था। ये अधिकारी प्रति पांचवें वर्ष अपने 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 क्षेत्रों में दौरे पर जाया करते थे तथा सामान्य प्रशासकीय कार्यों के साथ जनता में धर्म का प्रचार किया करते थे। धर्म श्रावण तथा धर्मोपदेश की व्यवस्था। तो धर्म प्रचार के उद्देश्य से अशोक ने अपने साम्राज्य में धर्म श्रावण अर्थात धम्मसावन तथा धर्मोपदेश धम्मानुसथि की व्यवस्था करवाई। उसके साम्राज्य के विभिन्न पदाधिकारी जगह जगह घूमकर धर्म के विषय में लोगों को शिक्षा देते तथा राजा की ओर से जो धर्म संबंधी घोषणाएँ की जाती थी उनसे जनता को अवगत कराते थे। कौन? धर्म श्रावण थे वो धर्म जो धर्म के उपदेश देते थे। धर्म महामात्रों की नियुक्ति। अपने अभिषेक के तेरहवें वर्ष में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने पदाधिकारियों का एक नवीन वर्ग बनाया, जिसे धर्म महामात्र अर्थात धम्म महामात कहा गया। पांचवें शिलालेख में अशोक कहता है कि प्राचीन काल में धर्म महामात्र कभी नियुक्त नहीं हुए थे। मैंने अपने अभिषेक के तेरहवें वर्ष धर्म महामात्र नियुक्त किए हैं। इनका एक कार्य विभिन्न धार्मिक संप्रदायों के बीच के द्वेष भाव को समाप्त कर धर्म की एकता पर बल देना था। उनका प्रमुख कर्तव्य धर्म की रक्षा, धर्म की वृद्धि, धम्माधिथानाय धम्म वडिया करना बताया गया है। धर्म महामात्र राज परिवार के सदस्यों से धर्म के लिए धन दान में प्राप्त करते थे।
तथा राजा द्वारा जो धन दान में दिया जाता था, उसकी समुचित व्यवस्था करके उसे धर्म प्रचार के काम में नियोजित करते थे। इन धर्म महामात्रों के प्रयास से धर्म की अधिकाधिक वृद्धि हुई। दिव्य रूपों का प्रदर्शन। अशोक पारलौकिक जीवन में आस्था रखता था। उसने धर्म को लोकप्रिय बनाने के उद्देश्य से जनता के बीच उन स्वर्गीय सुखों का प्रदर्शन करवाया जो मनुष्य को देवत्व प्राप्त करने पर स्वर्ग लोक में मिलते हैं। इनमें विमान, हस्ती, अग्निस्कंध आदि दिव्य रूपों का प्रदर्शन किया गया। लोकोपकारिता के कार्य, लोगों के उपकार के लिए क्या क्या कार्य किए गए? अपने धर्म को लोकप्रिय बनाने के लिए अशोक ने मानव तथा पशु जाति के कल्याणार्थ अनेक कार्य किए। सबसे पहले पशु पक्षियों की हत्या पर रोक लगा दी गई। इसके बाद उसने अपने साम्राज्य तथा विदेशी राज्यों में भी मनुष्यों तथा पशुओं के चिकित्सा की अलग अलग व्यवस्था करवाई गई। सातवें स्तंभ लेख में अशोक हमें बताता है कि मार्गों में मेरे द्वारा वट वृक्ष लगवाए, लगाए गए, विश्राम गृह बनवाए गए, मनुष्य तथा पशु के उपयोग के लिए प्याऊ चलाए गए। मैंने यह इस अभिप्राय से किया है कि लोग धर्म का आचरण करें। धर्म लिपियों का खुदवाना, देखिए धर्म लिपियां भी उसने खुदवाई थी। धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने विभिन्न शिलाओं एवं स्तंभों के ऊपर उसके सिद्धांतों को उत्कीर्ण करवाया। ये लेख उसके विशाल साम्राज्य के प्रत्येक कोने में फैले थे। इनके दो उद्देश्य थे। पाषाणों पर खुदे होने से ये लेख चिरस्थायी होंगे। उसके परवर्ती पुत्र पौत्रादि प्रजा के भौतिक एवं वैदिक लाभ के लिए उनका अनुसरण कर सकेंगे। इन लेखों में धर्म के उपदेश एवं शिक्षाएं लिखी होती थी। इनकी भाषा संस्कृत न होकर पाली थी और ये उस समय आम जनता की भाषा थी। अगला है विदेशों में धर्म प्रचारकों को भेजना। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचारार्थ विदेशों में प्रचारकों को भेजा। दूसरे तथा तेरहवें शिलालेख में वह उन देशों के नाम गिनाता है जहां उसने अपने दूत भेजे थे। इनमें दक्षिणी सीमा पर स्थित राज्य चोल, पांड्य, केरलपुत एवं ताम्रपर्ण अर्थात लंका बताए गए हैं। तेरहवें शिलालेख में पांच यवन राजाओं के नाम मिलते हैं जिनके राज्यों में उसके धर्म प्रचारक गए थे। कौन कौन से थे पांच राजा जो यवन राजा थे? अंतियोक सीरियाई नरेश, तुर्मय मिस्री नरेश, अंतिकिनी मेसिडोनियम राजा, मग एपिरस, अलिक सुंदर सीरीन का। ठीक है, तो अंतियोक, अंतियोक सीरिया का राजा एंटियोकस द्वितीय थियोस था जो 261 से 246 ईसा पूर्व में था। तुर्मय, तुर्मय मिस्र का शासक टोलमी द्वितीय फिलाडेल्फस था और यह है दो सौ पचासी से दो ईसा पूर्व में था। अंतिकिनी, अंतिकिन मेसिडोनिया का एंटीगोनस गोनाटास था, जो ईसा पूर्व दो सौ छिहत्तर से दो सौ उनचालीस था। मग मग से तात्पर्य सीरियाई नरेश मगस, जो 300 से 250 ईसा पूर्व में था। अलिक सुंदर है तो अलिक सुंदर के बारे में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने मौर्य शासक अशोक के धम्म प्रचार के उपायों के बारे में पढ़ा। तो इसमें कई इंपॉर्टेंट बातें हमने आपको बताई जो परीक्षा उपयोगी हैं। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। धन्यवाद।